Hello students, I hope you all are well and good. So आज हम समझेंगे रूल नंबर 28। रूल नंबर 28 हमारा रिलेटेड है use of T double O two और टी ओ टू के यूज़ से। इससे पहले क्लास में भी हम टू मच और मच टू का डिफरेंस पढ़ चुके हैं और वहाँ पर हम टू के बारे में कुछ बातें कर चुके हैं, पर बहुत ज़्यादा डिटेल में हमने चीज़ों को नहीं समझा था क्योंकि थोड़ा टाइम का प्रॉब्लम था वहाँ पर। तो आज हम टू को बहुत डिटेल से समझने वाले हैं कि कब टू किस तरीके से सेंटेंस में यूज़ किया जाता है और एग्जाम में इससे बेस्ड एरर किस तरीके से पूछे जाते हैं। तो शुरू करते हैं क्लास को। सबसे पहले हम टू का मीनिंग समझते हैं। मीनिंग वाइज अगर हम बात करें तो टू अगर कहीं यूज़ किया जा रहा है तो हिंदी में कौन सा सेंस देता है, तो आप देखेंगे टू अगर अकेला आ रहा है, अकेला किसी सेंटेंस में होगा तो ये एक तरीके से हमें देता है ज़रूरत से ज़्यादा या मोर देन रिक्वायर्ड, ये वाला सेंस हमें देता है एक्सेसिवली का किसी भी चीज़ के, ठीक है। तो टू अगर अकेला आता है तो आप देखेंगे ज़्यादातर हमें सेंस देगा ज़रूरत से अधिक। एक सेकेंड, ज़रूरत से अधिक वाला सेंस हमें क्या है देता है ये, ठीक है। और अगर एक साथ दोनों आ रहे हैं टी डबल ओ टू और टी ओ टू पेयरिंग में आते हैं तो आप देखेंगे इसमें जब हमें ये सेंस देता है तो इतने का सेंस देता है, इतना ही या इतना की का सेंस हमें देता है, ठीक है। तो आई होप कि इतनी बातें आपको क्लियर हुई। अगर अकेला टू आ रहा है तो आप देखेंगे ज़्यादातर ज़रूरत से अधिक का सेंस हमें देता है और अगर पेयरिंग में आ रहा है तो आप देखेंगे इतना की इस तरीके का सेंस हमें देता है, ठीक है। तो ये थी फर्स्ट चीज़। सेकंड चीज़ हम समझते हैं इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच को। सबसे पहले बात करें टू की, सिर्फ टू है अकेला तो आप देखेंगे कि ज़्यादातर केसेस में ये क्या है, एक एडवर्ब का काम करता है, ठीक है। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच में अगर हम बात करें तो टू का पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है कि ये एक एडवर्ब है और एक ऐसा एडवर्ब है जो अपने साथ मोस्ट ऑफ द टाइम किसी ना किसी एडजेक्टिव को ही लेता है, ठीक है, most of the time. But ऐसा नहीं है कि कोई चीज़ बहुत ज़्यादा ही फिक्सेशन के साथ है, नहीं, ग्रामर में कुछ भी चीज़ें फिक्स नहीं होती हैं। तो ज़्यादातर केसेस में आप देखेंगे कि एडजेक्टिव क्या है इसके साथ यूज़ किया जाता है या ये अपने साथ किसी न किसी एडजेक्टिव को लेता है, ठीक है। और अगर हम बात करें टी ओ टू की तो आप बचपन से ही इस टू को पढ़ते हुए आ रहे हैं। आप देखते होंगे कई बार आपने देखा होगा, आपने अक्सर देखा है कि गो टू, ये गो के साथ अक्सर आता है। अगर ये इस तरीके से आ रहा है दैट मीन्स क्या होता है कि ये किसी प्रीपोजिशन का काम कर रहा है, ठीक है। तो सेंटेंस में ये किस कौन से पार्ट्स ऑफ स्पीच को शो कर रहा होता है, या अगर हम बात करें तो प्रीपोजिशन बन के आता है, या फिर ये क्या आप देखेंगे अब और नई चीज़, तो कई सेंटेंस में जो टू होता है वो एडवर्ब का काम भी करता है और कई जगह पे क्या होता है प्रीपोजिशन का काम करता है, ठीक है। आई होप कि इतनी बातें आपको क्लेरिफाई हुई होंगी। अब सेंटेंस वाइज पहले हम समझते हैं कि कैसे आइडेंटिफाई होगा कि कब टू प्रीपोजिशन का काम कर रहा है और कब वो एडवर्ब का काम कर रहा है, ठीक है।
TOO को तो आप अच्छे से आइडेंटिफाई ही कर पाएंगे कि ये क्या है, एक एडवर्ब है। तो शुरू करते हैं किसी एग्जाम्पल से, कुछ एग्जाम्पल लेंगे। आप देखेंगे एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट आपको गिवन है द बॉय वेंट टू। अब आप देखेंगे यहाँ पर क्या आ गया टू, और आप देखेंगे टू क्या है, यहाँ पर इसके तुरंत बाद यूज किया गया है द पार्क, ठीक है। और आप देखेंगे वेंट भी क्या है, एक वर्ब है, और वर्ब क्या शो करने की बात कर रहा है, वर्ब एक तरीके से जाना, या वेंट का मतलब जाना होता है, मूवमेंट शो कर रहा है। और मूवमेंट को शो करने के लिए हम क्या करते हैं, देखेंगे प्रीपोजिशन के फॉर्म में टू को यूज़ करते हैं, ठीक है। एक चीज़ और भी होती है कि जब आप प्रीपोजिशन को यूज़ करते हैं ना, तो प्रीपोजिशन अपने तुरंत बाद अपना ऑब्जेक्ट लेता है, और आप देखेंगे यहाँ पे इसको इसका ऑब्जेक्ट भी मिला हुआ है। दैट मीन्स यहाँ से ये बात तो श्योर हो गई कि जो टू यूज़ किया गया है ये यहाँ पे क्या है, प्रीपोजिशन की तरह यूज़ किया गया, ठीक है। सेकेंड वाले सेंटेंस में आते हैं, यहाँ पर आप देखेंगे पुल द डोर टू। अब यहाँ पर क्या कहा गया कि दरवाजे को बंद कर दीजिए, या एक तरीके से साउंड या सेंस की अगर हम बात करें तो किस चीज़ का सेंस है यहाँ पे, टू क्लोज द डोर, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखिए टू गिवन है, टू के बाद क्या इसके पास इसका ऑब्जेक्ट है, नहीं है। दैट मीन्स ज़्यादातर केसेस, केसेस क्या है, फिर ये प्रीपोजिशन की तरह तो यहाँ पे नहीं यूज़ किया गया, ठीक है। और ना ये किसी मूवमेंट को शो करने की कोशिश कर रहा है। पुल द डोर टू, अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है, एक मतलब एक सेंस के फॉर्म में आप देखेंगे तो ये जो टू है यहाँ पर एडवर्ब की तरह क्या है, यूज़ किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो टू है किसका काम कर रहा है, एडवर्ब का काम कर रहा है, ठीक है। डोर को क्लोज करने का सेंस यहाँ से दिया जा रहा है, ठीक है। आई होप कि क्लैरिफाई हुआ। मूव करते हैं थर्ड वाले पे। थर्ड वाले में आप देखेंगे यहाँ हमें गिवन है he is too small to defend himself. अब यहाँ पर आप देखेंगे टू गिवन है और स्मॉल, टू स्मॉल बहुत ज़्यादा छोटी है, ठीक है। और ये स्मॉल हम जानते हैं कि क्या है, क्वालिटी बताई जा रही है, दैट मीन्स एक एडजेक्टिव है ये। और क्वालिटी किसकी बताई जा रही है, तो ही की, ठीक है। और ही इज टू स्मॉल, तो हम जानते हैं ही क्या है, एक सब्जेक्ट है, और सब्जेक्ट दैट मीन्स एक नाउन या प्रोनाउन का काम कर सकता है, तो ही क्या है, एक प्रोनाउन है। और प्रोनाउन या प्रोनाउन को क्वालिफाई करने वाले को ही हम क्या बोलते हैं, एडजेक्टिव। तो स्मॉल क्या है यहाँ पे, एडजेक्टिव है। और आप देखेंगे जो टू यूज़ किया गया है ना, ये टू भी क्वालिफाई कर रहा है, किसको, इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने का काम कर रहा है कि स्मॉल है लेकिन टू स्मॉल है, बहुत ज़्यादा या ज़रूरत से ज़्यादा ही क्या है, छोटी है, ये कहने का सेंस है यहाँ पर। तो ये जो टू है ये क्या कर रहा है, इस एडजेक्टिव को क्वालिफाई कर रहा है। और हम जानते हैं एडजेक्टिव को क्वालिफाई करने का जो क्षमता है ये किसके पास है, एडवर्ब के पास है। दैट मीन्स यहाँ पर आप देख पाएंगे कि ये जो टू यूज़ किया गया है ये क्या है, किसी एडवर्ब का काम कर रहा है, ठीक है। और इससे पहले क्लासेस में भी मैं आपको बता चुकी हूँ कि एडवर्ब जो है बहुत सारी चीज़ों को क्वालिफाई या मॉडिफाई कर पाता है। सबसे पहले आप जानते ही हैं कि ये जो एडवर्ब होता है ये वर्ब को क्वालिफाई कर सकता है। जो एडवर्ब है ये एडजेक्टिव को भी क्या कर पाता है, क्वालिफाई कर पाता है।
थर्ड वन एडवर्ब किसी दूसरे एडवर्ब को भी क्या कर पाएगा, क्वालिफाई कर पाता है, ठीक है। तो ये बात याद भी रखनी है और मैंने इससे पहले की क्लासेस में ये बातें बताई भी हैं। तो आई होप कि यहाँ तक चीज़ें अच्छे से क्लैरिफाई हुई। तो हमने इसका हिंदी में मीनिंग देखा और साथ में अभी हमने इसके पार्ट्स ऑफ स्पीच को समझा। अब बात करते हैं थोड़ा सा आगे, और ये कॉन्सेप्ट अब जो हम बात करने वाले हैं एग्जाम में बहुत ज़्यादा ही पूछे जाने वाली चीज़ें हैं जो अब हम स्टार्ट कर रहे हैं। बात करते हैं टू की। अभी हमने बताया कि टू क्या है, एक एडवर्ब है और ऐसा एडवर्ब है जो ज़्यादातर केसेस में अपने साथ क्या लेता है, किसी न किसी एडजेक्टिव को लेगा। अब जैसे मैं कुछ वर्ड आपके सामने लिख रही हूँ, जैसे मैंने लिखा टू ब्यूटीफुल और मैंने यहाँ लिखा टू वीक, एक लिखा मैंने टू गुड और, अ, नेक्स्ट हम लिख सकते हैं टू केयरलेस, ठीक है। अब देखिए अभी हमने बात की थी कि टू अगर हिंदी में आ, हि-, टू का हिंदी में आप सेंस देखेंगे तो ये क्या होता है, मोर देन रिक्वायर्ड का सेंस देता है, मोर देन रिक्वायर्ड, या फिर आप बोल सकते हैं ज़रूरत से ज़्यादा, ठीक है। अब अगर एक बार इन्हें हम पढ़ के देखते हैं, पहला वाला जो है टू ब्यूटीफुल, आप क्या है ज़रूरत से ज़्यादा खूबसूरत हैं या ज़रूरत से ज़्यादा सुंदर है। क्या आपने कभी इस तरीके से, या हाँ, हम क्या करते हैं, या तो तारीफ़ करते हैं कि आप बहुत खूबसूरत हैं, पर क्या हम कभी किसी को या आपने कभी किसी को सुना है कि ऐसे बोलते हैं आप बहुत ज़्यादा खूबसूरत हैं या ज़रूरत से ज़्यादा खूबसूरत हैं? दैट मीन्स एक नेगेटिव सेंस आ रहा है कि इतना खूबसूरत आपको नहीं होना चाहिए था। या नीचे वाले में आप देखेंगे टू गुड, आप बहुत ज़्यादा अच्छे हैं, इतना भी अच्छा लोगों को नहीं होना चाहिए। तो ये वाली जो चीज़ है ना एक नेगेटिव सेंस की तरफ लेके जाती है। जबकि यहाँ पर आप पढ़ेंगे टू वीक, वो क्या है ज़रूरत से ज़्यादा कमज़ोर है, तो सुनने में बुरा भी नहीं लगेगा और आप देखेंगे कि यस ये बात क्या है नॉर्मल सेंस में यूज़ की जाती है और ग्रामेटिकली भी क्या है ये सही है। तो इससे समझ में क्या आया, देखेंगे आप जो ये ब्यूटीफुल है और गुड है ये भी क्या है एडजेक्टिव है, वीक और केयरलेस भी क्या है एडजेक्टिव है, बट दोनों में डिफरेंस किस बात का है कि आपने ये जो पहले वाला आप देखेंगे इस वाले केस में जो एडजेक्टिव है इसे मैं बोल सकती हूँ, एक सेकंड के लिए मैं बोलती हूँ इसको, ये क्या है गुड क्वालिटीज़ को बताया जा रहा है यहाँ पर, जबकि यहाँ पर मैं कह सकती हूँ बैड क्वालिटीज़ को शो किया जा रहा है, ठीक है। और अभी हमने देखा कि गुड क्वालिटीज़ के साथ टू का कॉम्बिनेशन कुछ अच्छा नहीं लग रहा और ग्रामेटिकली भी आप देखेंगे कि ये क्या है रॉन्ग माना जाता है, ठीक है। तो दैट मीन्स जब आपको सेंटेंस के अंदर एक नेगेटिव सेंस लेके आना होता है ना, तो हम क्या करते हैं टू को यूज़ करते हैं, ठीक है। और यहाँ पर क्या है, इसीलिए याद रखना है कि गुड क्वालिटीज़ के साथ हम ना के बराबर टू को यूज़ करते हैं। कुछ केसेस हैं जहाँ पे यूज़ किया जाता है, लेकिन उसके लिए कंडीशन कुछ अलग होती है, तो उसके बारे में अभी हम बात करेंगे। अभी जो आपको समझना है कि टू जो है अक्सर बैड क्वालिटीज़ को शो करने के लिए हम क्या करते हैं, यूज़ करते हैं। आई होप कि ये बात आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई होगी। कुछ एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं इस बात को। जैसे आप देखेंगे यहाँ पर हमें फर्स्ट एग्जाम्पल में गिवन है शी इज़ टू गुड। वो क्या है, टू का मतलब अभी हमने बात करी कि ज़रूरत से ज़्यादा, वो ज़रूरत से ज़्यादा अच्छी है, इतना अच्छा नहीं होना चाहिए। तो अभी हमने बताया कि टू गुड क्वालिटीज़ के साथ नहीं आएगा, और अगर आ रहा है दैट मीन्स ये ग्रामेटिकली क्या है, एरर है इसमें, ठीक है, गलत है सेंटेंस। सेकंड वाले पे आते हैं, शी इज़ टू ब्यूटीफुल। यहाँ पर भी आप देखेंगे ब्यूटीफुल भी क्या है, एक गुड क्वालिटीज़ को बताया जा रहा है, इसके साथ टू आया दैट मीन्स ये सेंटेंस भी क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा। थर्ड वाले सेंटेंस में आते हैं, यहाँ पे कहा गया है she is too beautiful to be rejected by any young man. अब यहाँ पर क्या है, यहाँ पर ये ग्रामेटिकली बिल्कुल सही है, इस वाले सेंटेंस में कोई एरर नहीं है। इसी तरह फोर्थ वाले पे आते ही is too small to defend himself. अब यहाँ पर आप देखेंगे नेगेटिव ही है, यानी कि एक तरीके से बैड क्वालिटीज को ही बताया जा रहा है। टू स्मॉल है, बहुत छोटी है, तो यहाँ पर क्या है, ये भी ठीक है। इस वाले फोर्थ वाले में तो आई होप कि कोई भी डाउट नहीं होगा, ये ठीक है। थर्ड वाले में यहाँ पर हो सकता है कि अभी तो टू के साथ ब्यूटीफुल लगाया था तो ये गलत हो गया था, जबकि नीचे वाले सेंटेंस में ये गलत नहीं है। क्यों? अब आप देखेंगे कि जब टू है ना अपने साथ पेयरिंग में आता है टी ओ टू को लेके, तो फिर उस केस में बीच में हम कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। दैट मीन्स टू है, इसके बाद टू अपने साथ पेयरिंग में आता है, तो इसके साथ आप देखेंगे यहाँ पर गुड क्वालिटीज़ को भी शो किया जा सकता है, बैड क्वालिटीज़ को भी शो किया जाता है, क्योंकि एक नेगेटिव इम्पैक्ट देना होता है तो वो यहाँ से बाकी सेंटेंस से वैसे भी मिल जाता है, ठीक है। तो याद रखना है कि टू अगर अकेला है, पेयरिंग में नहीं है टी ओ टू के साथ, तो अपने साथ कभी भी गुड क्वालिटीज़ को नहीं लेगा। लेकिन अगर पेयरिंग में आ रहा है टी ओ टू के साथ तो अपने साथ गुड क्वालिटीज़ और बैड क्वालिटीज़ दोनों को ले सकता है, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, ठीक है। आई होप कि दोनों बातें आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई कि जब तक टू अकेला आएगा तब तक नहीं ले सकता है अपने साथ, क्या किसी भी गुड क्वालिटीज़ को नहीं शो किया जाता। लेकिन जब यही टू पेयरिंग में आता है टू के साथ, तो आप देखेंगे इस जगह पे कुछ भी आ सकता है। यहाँ पर आप देखेंगे कई बार वर्ब भी आ सकता है, कई बार आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई क्वालिटीज़ भी आ सकती हैं, एडजेक्टिव भी आ सकता है। एक सेकेंड, ठीक है। तो आई होप कि ये बात आपको अच्छे से क्लैरिफाई हो गई कि इस केस में आप क्या कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं गुड क्वालिटीज़ बैड क्वालिटीज़ दोनों को, ठीक है।
तो अब कुछ और थोड़ा सा स्ट्रक्चर है जो इसका हम समझते हैं। अभी सेम चीज़ मैंने आपको बताई कि ये जो टू है, टू पेयरिंग के साथ आता है तो याद रखना है कि अपने साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेता है। इस टू से रिलेटेड दो तरीके के स्ट्रक्चर बनते हैं, दोनों ही स्ट्रक्चर आपको बता दिया गया। अगर टू अकेले आ रहा है तो कुछ बातें मैंने अभी बताई, टू अकेले आ रहा है तो अपने साथ ज़्यादातर केसेस में क्या लेता है, बैड क्वालिटीज़ को शो किया जाता है उसके साथ, ठीक है। लेकिन सेकंड वाले में ध्यान रखना है, इसके अलावा टू जब भी पेयरिंग में आता है तो दो तरीके के सेंटेंस बनते हैं। पहले वाले केस में टी ओ टू है, इसके साथ टू आ रहा है लेकिन अपने साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ले रहा है। नेक्स्ट वाले में क्या है, टी ओ टू है, यहाँ पर भी क्या है, अपने साथ ये वर्ब की थर्ड फॉर्म ले रहा है और साथ में बी ले रहा है। हालांकि इसे देख के आपको कुछ बातें और भी समझ में आई होंगी। क्या चीज़ हम देखते हैं कि जब भी ये बी फॉर्म आ रहा होता है ना, बी ई बी, और वर्ब की थर्ड फॉर्म के साथ आता है, तो ये एक तरीके से पैसिव को शो करता है कि मैं पैसिव में हूँ। सेंटेंस किस में होता है, पैसिव फॉर्म में होता है। और ऊपर वाला आप देखेंगे तो ये किस में है, एक्टिव फॉर्म में है, ठीक है। तो ध्यान रखना है कि जो टू होता है, टू के साथ पेयरिंग में आता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ले रहा है, एक्टिव फॉर्म में है, और अगर बी प्लस वी थ्री ले रहा है तो ये पैसिव फॉर्म में चला जाता है। और इस केस में हम इसके साथ गुड और बैड दोनों ही तरीके की क्वालिटीज़ को शो कर सकते हैं। I hope कि ये बात आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई। एग्जाम में इससे रिलेटेड एरर बहुत सारे पूछे जाते हैं। और इसके आगे अभी आप देखेंगे कि ये जो टी ओ टू है और टी ओ टू है, इसको ना हम रिप्लेस भी कर सकते हैं कुछ और चीज़ों से, तो उनको भी अभी हम समझेंगे। पहले यहाँ समझते हैं। I hope कि ये बातें क्लियर हुई। कुछ एग्जाम्पल गिवन है, इसको समझते हैं। एग्जाम्पल में गिवन है the old man is too weak. अब यहाँ पर आप देखेंगे कि क्या आ गया है, एक एडजेक्टिव आ गया है और यहाँ देखिए टू यूज़ किया गया है, इसके बाद टू फिर यूज़ किया गया और क्लाइंब वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है। इसके अलावा एक चीज़ और भी आप देखेंगे, टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, ये किस चीज़ का काम करता है, तो ये भी आप अच्छे से जाते ही कैसा होता है, इन्फिनेटिव वर्ब हो जाता है, ठीक है। I hope कि ये भी क्लियर है। तो यहाँ पर टू प्लस में टू क्लाइंब, ये भी क्या है, इन्फिनेटिव वर्ब का काम कर रहा है। इसके बाद क्या आ गया, माउंटेन, ठीक है। नेक्स्ट आप देखेंगे she is too beautiful to be rejected. अब यहाँ पर क्या है, दोनों ही फॉर्म में हम लिख सकते हैं। अगर टू है, टू के बाद सीधा वर्ब के फर्स्ट फॉर्म आ रहा है तो भी ठीक है, और अगर टू के बाद क्या है, बी प्लस में वी थ्री आ रहा है तो भी सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, ठीक होता है, ठीक है। दो तरीके के स्ट्रक्चर हमने टू से रिलेटेड पढ़े और I hope कि दोनों ही बातें आपको क्लैरिफाई हो चुकी हैं अच्छे से, ठीक है। तो मूव करते हैं।
अब जैसे हमने बात करी कि यहाँ तक तो आपको चीज़ें अच्छे से क्लेरिफाई हुई कि टी ओ टू आ जा रहा है और अगर अकेला आ रहा है तो अपने साथ बैड क्वालिटीज़ को लेगा, या फिर हो सकता है कि पेयरिंग में आए टू के साथ, ठीक है, और ये टू के साथ आ रहा है तो ये भी आप ज़्यादातर देखते हैं कि दो टाइप के स्ट्रक्चर यहाँ बनते हैं। पहला क्या होता है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ, दूसरा स्ट्रक्चर जो इनका बनता है वो बी प्लस वी थ्री के साथ बनता है, ठीक है, और बी प्लस वी थ्री आ जा रहा है दैट मीन्स ये पैसिव फॉर्म है और, अ, डायरेक्ट वी वन आ रहा है तो वो एक्टिव फॉर्म होता है। इसके अलावा भी आप देखेंगे कि टी ओ टू और टी ओ टू इसे हम क्या कर सकते हैं, इसे अगर हमें रिप्लेस करना हो, एक पॉजिटिव सेंस लेके आना हो तो आप वो भी कर सकते हैं। कैसे, आप देखेंगे हम यूज़ करते हैं सो और दैट को। सो और दैट भी सेम मीनिंग देते हैं जो टू और टू देते हैं। जो सेंस हमें टू और टू की पेयरिंग से मिलता है ना, सेम सेंस हमें सो और दैट की पेयरिंग से भी मिलता है। यहाँ पर इसका सेंस क्या होता है, इतना कि, और यही सेम सेंस ये भी देता है हमें, ठीक है। तो कई बार सेंटेंस में आप देखेंगे, लेकिन हमने देखा है कि टू और टू की पेयरिंग में दो ही कंडीशन है, या तो अपने साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म लेगा या फिर अपने साथ क्या है बी प्लस में वी थ्री लेगा। इसके अलावा कुछ और आपको अलग दिखेगा तो जाहिर सी बात है कि आप टू और टू की पेयरिंग से सेंटेंस का स्ट्रक्चर गलत हो जाएगा, ठीक है। तो ऐसे केसेस में आप देखेंगे कई बार सो और दैट को यूज़ किया जाता है इस टू को रिप्लेस करने के लिए, ठीक है। याद रखना है कि टू और टू को हम कम्प्लीटली रिप्लेस कर सकते हैं सो और दैट से, लेकिन जब हम इसको चेंज करते हैं ना तो आप देखेंगे इसको चेंज करने में थोड़ा सा एफर्ट लगता है। तो पहले इसे समझते हैं। जैसे मैंने यहाँ पे बता दिया टू और टू ये क्या होता है, कम्प्लीटली रिप्लेस कर सकता है किसको, टी डबल ओ टू की पेयरिंग को, ठीक है, प्लस वी वन या दूसरा वाला भी पेयरिंग था उसको भी कर सकता है। तो आई होप कि इतनी बात क्लियर हुई। अब देखते हैं इसको रिप्लेस कैसे करेंगे। लेट सपोज कि ये हमें एक एग्जांपल गिवन है, अगर यहीं से ही आपको क्या है इसको रिप्लेस करना होगा तो आप किस तरीके से रिप्लेस कर पाएंगे। तो याद रखना है कि ये जो टू है और टू है, यूज़ हम इन्हीं का करेंगे। पहले वाला जो टू होगा ये सो को इसकी जगह पर हम सो यूज़ करेंगे। सेकंड वाला जो टू है इसकी जगह पर आप देखेंगे कि हम क्या यूज़ करेंगे, दैट यूज। होप स्टूडेंट्स की इतनी बात आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई कि SO...THAT जो है वो कम्प्लीटली रिप्लेस कर सकता है टी डबल ओ टू और टू के पेयरिंग को, ठीक है। तो अब रिप्लेस कैसे करते हैं इसको समझते हैं। जैसे यहाँ पे आप देख पा रहे हैं सो और दैट है, तो जहाँ पे टी ओ टू आता है ना डबल ओ वाला, उसको रिप्लेस करने के लिए आप सो को यूज़ करते हैं, जबकि जो T O two single O वाला है यहाँ पर आप क्या करते हैं, दैट को यूज़ करते हैं, ठीक है। नीचे एक सेंटेंस है, इसको पहले रिप्लेस करके देखते हैं। अब आप यहाँ पर देखेंगे हमें गिवन है ही, तो इसे आप लिखेंगे तो यहाँ पर तो सेम आ जाएगा ही इज, अब यहाँ पर टू है तो टू को रिप्लेस किससे करना है, सो से, तो यहाँ पर आ जाएगा सो, और ये स्मॉल है तो ये स्मॉल आ जाएगा, और यहाँ पे T O two single O वाला है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, दैट। अब इसके आगे याद रखना है कि सो और दैट जब आएगा ना तो ये जो सेंटेंस टूट जाएगा, ये सेंटेंस आप देखेंगे दो अलग-अलग क्लॉज में टूट जाएगा। पहला क्लॉज तो आपको ये मिल गया, सेकंड क्लॉज अब बनाना पड़ेगा। वो कैसे बनेगा, तो इस सब्जेक्ट के बेस पे ही बनेगा। यहाँ पे सब्जेक्ट क्या है, ही, तो यहाँ पर भी आप क्या लिखेंगे, ही। अब सब्जेक्ट तो आ गया, सब्जेक्ट आ गया तो अपने साथ कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब लेगा। तो हेल्पिंग वर्ब के केस में याद रखना है कि जब ये प्रेजेंट में है, यहाँ पे इज है, तो जब ये प्रेजेंट में होता है, प्रेजेंट टेंस में है पहला वाला क्लॉज, तो सेकंड वाला क्लॉज किस में चला जाता है, तो यहाँ पर आप कैन नॉट को यूज़ कर सकते हैं। नॉट क्यों कहा, क्योंकि एक नेगेटिव सेंस तो आपको देना पड़ेगा, क्योंकि टू यहाँ से, क्योंकि हम सेंस को तो चेंज नहीं कर सकते ना, टू एक नेगेटिव सेंस दे रहा था यहाँ होने के बाद, लेकिन अब अगर हम इसको सो और दैट में लेके आएंगे तो दोनों ही पॉजिटिव सेंस देंगे, नेगेटिव सेंस नहीं देंगे, इससे जो सेंटेंस है उसका मीनिंग ही चेंज होने लग जाएगा। ठीक है, तो आपको क्या है, एक नॉट यहाँ पर लगाना पड़ जाएगा, तो आप यहाँ पे क्या है, कैन नॉट यूज़ करेंगे। और अगर मान लीजिए कि सेंटेंस हमारा पास्ट में होता तो फिर आप यहाँ पे क्या यूज़ करते, तो कैन का पास्ट फॉर्म क्या होता है, कुड, तो आप यहाँ पर यूज़ करते कुड नॉट। ठीक है, तो अब यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, क्योंकि ये इज है, इज प्रेजेंट है, तो हम यहाँ पे यूज़ करेंगे can not, he can not. अब उसके बाद जो वर्ब था और बाकी चीज़ सेम आ जाएंगी, डिफेंड हिमसेल्फ। तो आई होप कि ये चीज़ आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुई। मे बी कोई भी डाउट नहीं होगा, अगर कोई डाउट है तो भी कोई बात नहीं, हम कुछ और सेंटेंस को करते हैं, वहाँ से चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। अब यहाँ पर अगर हम इसको चेंज करेंगे तो यहाँ पर भी आप देखेंगे टी ओ टू है, चेंज करना है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म वाला कॉम्बिनेशन है यहाँ पर। तो सबसे पहले क्या करना है, द हिल है तो ये तो सेम आ जाएगा द हिल। अब यहाँ पे वाज है तो यहाँ तो कोई चेंज नहीं आता, यहाँ तो वॉज ही आ जाएगा। और यहाँ पे टू है तो टू को हमने देखा यहाँ पे सो लग जाएगा और हाई का हाई ही रहेगा। इस वाले टू को हम रिप्लेस करेंगे दैट से। अब इसके बाद हमने देखा यहाँ पे क्या गिवन है, द हिल, सब्जेक्ट यहाँ पे क्या है, द हिल, और यहाँ पर क्या यूज़ करेंगे, अब यहाँ कंफ्यूजन हो सकती है क्योंकि वहाँ ही था तो हम ही को यूज़ कर पा रहे थे, यहाँ पे द हिल है, पढ़ के देखेंगे आप सेंस तो हम इसे अगर कुछ नहीं समझ में आएगा तो बात को एक जनरल सेंस में लेके चले जाएंगे, और जनरल सेंस में ले जाने का मतलब हम क्या यूज़ करेंगे, वन, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा वन। और यहाँ पर देखिए पास्ट था, पास्ट है तो हमें कुड यूज़ करना है, वन कुड नॉट, आगे क्या है क्लाइंब, it up. ठीक है, अब ये आप देखेंगे पहले वाले सेंटेंस में जो मीनिंग था वो मीनिंग सेम आपको यहाँ भी कन्वे होगा। The hill was too high to climb it up. ये जो पहाड़ी है या जो हिल है बहुत ज़्यादा ऊंचा है, किसी के लिए भी क्या है चढ़ने के लिए टू हाई, इतना कि चढ़ना मुश्किल है या टफ है। सेम सेंस आपको नीचे वाला भी देगा। The hill was so high that one could not climb it up. अब यहाँ पर आप देखेंगे चीज़ें जनरल सेंस में चली गई हैं और ऊपर भी चीज़ें जनरल सेंस में थी, किसी एक को स्पेसिफिक करके नहीं बोला गया था कि किसी पर्टिकुलर, अ, इंडिविजुअल को डिनोट करते हुए नहीं था ये सेंटेंस। तो आई होप कि चीज़ें आपको यहाँ पर अच्छे से क्लैरिफाई हुई होंगी। एक थर्ड सेंटेंस और है, इसको भी चेंज करते हैं। यहाँ हमें गिवन है she is too beautiful to be rejected by any young man. तो इसके लिए भी क्या करेंगे, सेम इसी तरीके से इसको भी रिप्लेस करेंगे। शी है तो इसके साथ हम क्या यूज़ करेंगे, यहाँ पर शी ही यूज़ करेंगे। इज़ है, इसका इज़ ही आएगा। टू है, टू की जगह पर हम यूज़ करेंगे सो। यहाँ पे क्या है, ब्यूटीफुल, तो यहाँ पर आ जाएगा ब्यूटीफुल। और इस वाले टू को हम रिप्लेस करते हैं किससे, दैट से। अब इसके बाद हमें क्या करना होता है, अपनी तरफ से कोई सब्जेक्ट देना होता है। तो आप देखेंगे यहाँ शी है तो यहाँ भी हम क्या देंगे, शी। अब टेंस कुछ हेल्पिंग वर्ब चाहिए होगा, तो यहाँ पर आप देखेंगे इज यूज़ किया गया है, इज का मतलब प्रेजेंट, और अगर चीज़ें प्रेजेंट में है तो हम जानते हैं हम इसके साथ क्या यूज़ करेंगे, तो यहाँ पे हम यूज़ करेंगे कैन, तो ये हो जाएगा can not be rejected by any young man. तो आई होप स्टूडेंट्स कि आपको यहाँ पे सारे कॉन्सेप्ट समझ में आए होंगे। मैं जितना बेसिक से टू को समझा सकती थी मैंने उतने बेसिक से कोशिश की है आपको चीज़ें समझाने के लिए। तो सबसे पहले हमने टू का सिर्फ पार्ट्स ऑफ स्पीच समझा, टू का इंडिविजुअल मीनिंग समझा, जब टू अकेले आ रहा है तो उसका सेंस क्या होता है, मीनिंग क्या होता है, ठीक है। वहाँ हमने ये भी समझा कि टू अगर अकेला आ रहा है तो अपने साथ हमेशा कोई ना कोई बैड क्वालिटीज़ को ही क्या करता है, रिप्रेजेंट करता है। इसके बाद हमने टू के दो स्ट्रक्चर पढ़े कि दो स्ट्रक्चर बनते हैं टू से रिलेटेड, जिसमें टू प्लस में वर्ब की फर्स्ट फॉर्म के साथ आता है या to plus be plus V three बन के आता है, ठीक है। वी थ्री यानी कि वर्ब की थर्ड फॉर्म लेके अपने साथ आता है। और अगर बी प्लस वी थ्री है तो हम जानते हैं ये पैसिव फॉर्म को शो करता है, जबकि टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म होती है तो फिर ये क्या है, एक्टिव फॉर्म को क्या करता है, शो करता है, ठीक है। दोनों का स्ट्रक्चर आपने अच्छे से देखा। और अगर टू अकेला होता है तो बैड क्वालिटीज़ को रिप्रेजेंट करता है। आई होप कि ये भी क्लेरिफाई हुआ होगा। इसके अलावा एक और चीज़ थी जो इम्पोर्टेंट थी कि टू टी डबल ओ टू और T O two single O वाले को हम क्या कर सकते हैं, कंप्लीटली रिप्लेस कर सकते हैं SO दैट से, क्योंकि दोनों सेम सेंस देते हैं।
ये चीज़ भी हमने समझी कि टू और टू की जब पेयरिंग आती है ना तो आप देखेंगे कि यहाँ पर जो सेंस होता है इतना की, हिंदी में जो इनका सेंस दिया जाता है या बनता है मीनिंग, वो आप देखेंगे इतना की वाला सेंस बनता है। SO दैट का भी मीनिंग सेंस सेम ही बनता है, ठीक है, इसलिए कम्प्लीटली रिप्लेस हो जाता है। बट जब रिप्लेस करते हैं तो किस तरीके से करते हैं वो आई होप कि आपको क्लैरिफाई हुआ। और जब हम SO दैट लगाते हैं तो आपने देखा सेंटेंस दो अलग अलग क्लॉजेज में क्या हो जाते हैं, बढ़ जाते हैं, ठीक है। आई होप कि यहाँ तक कोई डाउट नहीं होगा। अगर यहाँ तक चीज़ें बिल्कुल अच्छे से क्लैरिफाई हुई तो हम कुछ पीवाई करेंगे, कुछ क्वेश्चन जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूछे गए हैं टू के यूज से। तो सबसे फर्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है, it is too late for anyone that try and save the house from burning down, no error. करना क्या है, वीडियो को पॉज करके पहले खुद एक बार एरर आइडेंटिफाई करना है, देन फिर उसको इम्प्रूव करना है। तो आई होप कि आपने कर लिया होगा। आप देखेंगे फर्स्ट वाले पार्ट में हमें गिवन है it is too late for anyone, आप देखेंगे टू का यहाँ पे यूज़ किया गया है। नेक्स्ट आप देखेंगे दैट ट्राई एंड सेव, अब यहाँ पर आप देखेंगे दैट यूज़ किया गया है। क्या हमने कोई भी ऐसी पेयरिंग पढ़ी है जहाँ पे टू की पेयरिंग दैट के साथ थी? नहीं, हमने सिर्फ दो ही पेयरिंग पढ़ी है जहाँ पे हमने देखा है दो अलग-अलग चीज़ों के बारे में यहाँ पर हमने देखा था। किन चीज़ों के बारे में? फर्स्ट चीज़ हमने यहाँ देखी थी टू की पेयरिंग किसके साथ थी, टू के साथ थी वर्ब की फर्स्ट फॉर्म। टू की पेयरिंग टू के ही साथ थी, वी प्लस में वर्ब की थर्ड फॉर्म। और अगर दैट की पेयरिंग किसी के साथ थी तो वो सो के साथ थी। दैट मीन्स इतना तो समझ में आ गया कि एरर है। अब कौन से पार्ट में एरर है ये कैसे पता चलेगा, क्योंकि यहाँ पे तो हम चेंज करके सो भी कर सकते हैं और यहाँ पे टू भी कर सकते हैं। तो ये आप आइडेंटिफाई करेंगे जो स्ट्रक्चर हमने पढ़ा है। हमने देखा है टू की पेयरिंग अगर टू के साथ होती है तो वी वन आता है, और आप देखेंगे यहाँ पर क्या है, ट्राई है, और ट्राई क्या है, वर्ब की फर्स्ट फॉर्म ही है। दैट मीन्स यहाँ पर क्या हो जाएगा, टू की पेयरिंग होनी चाहिए। दैट मीन्स हमें पता चल गया कि बी वाले पार्ट में क्या है, एरर है। इम्प्रूव करने के लिए क्या करेंगे, तो यहाँ से हम दैट को रिप्लेस करेंगे टू से, ठीक है। आई होप कि आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुआ। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, और आप देखेंगे ये सीपीओ एग्जाम में 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में। नेक्स्ट क्वेश्चन हमें गिवन है, she was looking too beautiful that not a single person was there at the party who didn't want to have their company, no error. तो फर्स्ट वाले पार्ट में आप देखेंगे यहाँ पर हमें गिवन है she was looking too beautiful, वो इतनी खूबसूरत है that not a single person was there in a party, कि कोई भी एक ऐसा व्यक्ति नहीं है पार्टी के अंदर जो उसकी कंपनी ना चाहता हो, ठीक है, ये सेंस है।
तो फर्स्ट वाले पार्ट में आप देखेंगे टू का यूज़ किया गया है और सेकंड वाले में फिर आप देखेंगे यहाँ पे फिर से दैट आ गया। Not a single person was there, और आप देखेंगे सेकंड वाले में भी यहाँ पर क्या आया है, दैट आया है और नॉट भी है यहाँ पर। क्या यहाँ पर कुछ भी हमें ऐसा दिख रहा है वर्ब की फर्स्ट फॉर्म जैसा? नहीं, यहाँ पर हमें ऐसा कुछ भी नहीं दिख रहा, तो कोई भी स्ट्रक्चर नहीं बनेगा। अगर आप टू वाली मैचिंग करेंगे ना, सेंस तो दोनों का सेम ही है, यहाँ पे समझ में आ रहा है। टू की पेयरिंग हमने टू के साथ पढ़ी थी, लेकिन दो कंडीशन पे। पहला वर्ब की फर्स्ट फॉर्म, तो भाई यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म नहीं बन रही है, ठीक है, तो फर्स्ट वाला स्ट्रक्चर तो यहाँ नहीं बन सकता। सेकंड वाले स्ट्रक्चर में भी क्या था कि यहाँ पर बी प्लस वी थ्री होना चाहिए, तो क्या हमें कोई बी दिख रहा है यहाँ पर? नहीं, वी थ्री का केस ही नहीं होता अगर बी ही नहीं है तो। दैट मीन्स ये दोनों ही केस यहाँ नहीं बनेगा। तो यहाँ पे बेस्ट ऑप्शन आपके लिए क्या है कि ए वाले पार्ट में हम क्या है, एरर है, और यहाँ से ये जो टू है ना, इसको रिप्लेस कर देते हैं किससे, इसको रिप्लेस करते हैं सो से, ठीक है, क्योंकि हम जानते हैं सो भी सेम सेंस देता है जो हमें टू और टू का पेयरिंग से मिलता है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, so. She was looking so beautiful that not, और आप देखेंगे नॉट पहले से भी आया हुआ है, तो टू तो खुद ही में ही अपने आप में एक नेगेटिव मीनिंग देता है, तो दो बार नेगेटिव भी नहीं वो रहेगा। तो बेस्ट ऑप्शन इसके लिए क्या हो जाएगा कि आप इसको रिप्लेस करके सो यहाँ पे क्या करें, यूज़ करें। तो आई होप कि आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुआ, ए पार्ट के अंदर एरर था। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमें गिवन है it was much difficult to come out because the stadium was full of viewers all together, no error. करना क्या है, वीडियो को पॉज करके आइडेंटिफाई करना है किस पार्ट के अंदर एरर है। अब देखेंगे फर्स्ट वाले पार्ट में हमें गिवन है it was much difficult, okay, यहाँ मच यूज किया गया है। Because the stadium was full, क्योंकि स्टेडियम क्या है पूरी तरह भरा हुआ है, ऑफ द व्यूअर्स, जो भी व्यूअर्स है वो देखने के लिए आए हुए हैं, इसलिए स्टेडियम क्या है पूरी तरह फिल है। तो यहाँ पर भी आप देखेंगे किस चीज़ का एक मच यूज़ किया गया है, मच का यूज़ हमने देखा है किसके साथ किया जाता है। तो यहाँ पे आप देखेंगे एरर किस में है, ए वाले पार्ट में ही है। यहाँ पर यहाँ मच नहीं यूज़ होना चाहिए था। आप देखेंगे कि नेगेटिव सेंस यहाँ भी दिया जा रहा है कि कुछ ज़्यादा ही, बहुत ज़्यादा क्या है, मुश्किल है, ठीक है, ज़रूरत से ज़्यादा मुश्किल है बाहर आना, ठीक है, क्योंकि बहुत ज़्यादा भीड़ है। तो एक नेगेटिव मीनिंग कन्वे करा, और नेगेटिव मीनिंग देने के लिए हम जानते हैं कि मच का यूज़ तो नहीं किया जाता, यहाँ पे क्या यूज़ किया जाएगा, टू का, ठीक है। आई होप कि ये भी अच्छे से क्लैरिफाई हुआ होगा। मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर्थ में हमें गिवन है the time given to me was too little that it was not possible for me to finish the task in the time, no error. करना क्या है, सेम चीज, वीडियो को पॉज करेंगे, आइडेंटिफाई करेंगे कि किस पार्ट के अंदर एरर है, देन उसको इंप्रूव करेंगे।
तो यहाँ अगर हम बात करें ए वाले पार्ट में आप देखेंगे यहाँ तो कोई भी एरर नहीं दिख रहा। The time given to me was too little, अब यहाँ पे लग रहा है कि हाँ यहाँ पे टू यूज़ किया गया है, तो हो सकता है यहाँ कुछ एरर हो। That it was not possible, और आप देखेंगे नॉट भी दोबारा यूज़ कर, नॉट यूज़ कर लिया गया है, तो नॉट यूज़ कर लिया गया तो टू यूज़ करने का कोई मतलब ही नहीं बनता। तो यहाँ से भी हम आइडेंटिफाई कर पा रहे हैं कि बी वाले पार्ट में क्या है, एरर है। इंप्रूव करने के लिए क्या करेंगे, तो टू को यहाँ से रिप्लेस करेंगे, इसकी जगह पर हम यूज़ करेंगे सो। ठीक है, आई होप कि ये आपको अच्छे से क्लैरिफाई हुआ होगा। तो हम टू को जितने बेसिक से समझ सकते थे उतने बेसिक से हमने इसे समझा। मैंने कोशिश की कि आपको चीज़ें बहुत ही ज़्यादा प्रॉपरली वे में समझ में आए। तो आई होप कि आपको चीज़ें अच्छे से क्लैरिफाई हुई होंगी, नहीं हुई होंगी तो एक बार वीडियो को दोबारा ज़रूर देखिएगा। आज की क्लास को यहीं पे वाइंड अप करेंगे। अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you, thank you so much.